नमस्कार राश्को समर्पीत ओठीरी इन्या में आपका स्वागत है मैं हूँ रोशनी सिंग मुंबई में शिवसेना विधायक ने एक ठेकेदार से बदसलूकी की सारी हदे पार कर दी नेता जी यह भी भूल गये कि कोरोना फैला हुआ है ऐसे में उनकी हरकत किसी के लिए जानलेवा साबित हो सकती है मामला चांदी वली से शिवसेना के विधायक दिली प्लांडे से जुड़ा हुआ है नेता जी ने एक ठेकेदार को पानी भड़ी सरक पर बिठा दिया उनके लोगों ने ठेकेदार को धक्का भी दिया इतना ही नहीं विधायक ने ठेकेदार के सिर पर कचरा भी डलवा दिया वहीं अब उनकी इस हरकत का वीडियो वाइरल हो गया है जब वीडियो वाइरल हुआ तब अपनी इस हरकत के पीछे विधायक ने दलील दी कि ठेकेदार अपना काम ठीक से नहीं कर रहा था इसलिए उसके साथ ऐसा सुलूक किया गया विधायक की नाराजगी इस बात को लेकर थी कि नाले की सफाई ठीक से नहीं होने की वज़े से सड़क पर पानी चमा हो गया था सवाल तो ये उठता है कि क्या वे कभी भरष्टचार अधिकारियों और नेताओं को नाले में बिठाने की हिमत कर पाएंगे काम नहीं करने वाले ठेकेदार के खिलाफ कारिवाई होनी चाहिए इस बात में कोई दोहराई नहीं है लेकिन वहीं छोटे-छोटे लोगों पर इस तरह का दुर्वयवार करने के वज़ाए अगर इन्हें सपोर्ट करने वाले अधिकारियों के खिलाफ कारिवाई होती तो शायद ऐसे स्टंट करने वाले इन नेताओं का सही तरीके से नाम लिया होता लेकिन वहीं इस खबर के दूसरे पहलू की बात करें तो ऐसे नेताओं का होना सही भी है क्योंकि कामचोरी करने वाले थेकेदारों की कभी हिम्मत ही ना हो कामचोरी करने की वैसे बारिश के महीने में सडको पर पानी भरने की दिक्कत गुजरात में भी देखी जाती है अगर ऐसे नेता हो तो भ्रश्टचारी कॉंट्राक्टर की अकल ठिकाने आ जाए पर सवाल तो ये उठता है कि क्या ऐसे नेता गुजरात में है क्या गुजरात में भी गलत कामगीरी करने वाले कॉंट्राक्टर्स के खिलाफ कोई धोस कदम उठाया जा सकता है अगर सभेनेताओं ने सही तरीके से काम शुरू किया और ऐसे कामचोरी करने वाले ठेकेदारों के खिलाफ कारेवाई करते रहे तो कोई भी कैनाल नहीं टूटेगी रोड पर खड़े नहीं होंगे और ना ही कोई ब्रिज चूटेगा आज के खास कबर वसितना ही आगे भी खबरों से अबडेटे रहने के लिए देखते रहे हैं OTT इंडिया रग रग महिंदस्तान